नमस्कार, डीजी न्यूज के खास कार्यक्रम Galiyaron से में आपका स्वागत है। मैं हूं Balkrishn Mule और आइए सबसे पहले बात करते हैं डिग्रीधारी बहू की। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कांतिलाल भूरिया की नई नवेली बहू हायरली एजुकेटेड है। भूरिया की बहू इतनी ज्यादा पढ़ी लिखी है कि जो सुनता है उसका सिर चकरा जाता है। नई बहू के एजुकेशन की चर्चा अब झाबुआ से लेकर दिल्ली तक की जा रही है।
देश में गिने चुने लोग ही हैं जिनके पास लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स की डिग्री है। अब ये सौभाग्य मध्य प्रदेश के कांग्रेस अध्यक्ष कांतिलाल भूरिया के परिवार को भी मिल गया है। कांतिलाल भूरिया बहू लाने के मामले में इतने ज्यादा भाग्यशाली रहे कि अब हायर एजुकेशन के मामले में भूरिया परिवार सब पर भारी है। भूरिया खुद एम ए एल एल बी हैं। उनका बड़ा बेटा संदीप पीएससी क्लियर करके अभी डीएसपी के पद पर है और यूपीएससी की परीक्षा देकर आईएएस या आईपीएस बनने की राह पर है। दूसरा बेटा विक्रांत डॉक्टर है और भूरिया के चुनाव क्षेत्र झाबुआ में प्राइवेट नर्सिंग होम खोलने वाला पहला चिकित्सक है। कांतिलाल भूरिया की पुत्रवधू यानी संदीप की पत्नी आस्था शर्मा ने ब्रिटेन के लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से डिग्री ले रखी है। ये डिग्री हमारे देश में महज गिने चुने लोगों के पास है। इतना ही नहीं, सत्रह लोग ऐसे हैं जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में पढ़े हैं और बाद में जिन्हें विश्व के सर्वोच्च सम्मान नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब इतनी पढ़ी लिखी बहू किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करने के बजाय झाबुआ आएंगी और भूरिया परिवार का नाम रोशन करेंगी। अब इसके बाद भूरिया दूसरे बेटे के हाथ पीले करने की राह पर हैं, जिसने अपनी दुल्हन खुद ही चुन रखी है। मान गए भूरिया जी।
बीजेपी संगठन इन दिनों चुनाव के दौर से गुजर रहा है। प्रदेश हो या नगर, दोनों के हाल एक से हैं। प्रभात झा हो या शंकर लालवानी, दोनों फिलहाल कार्यकारी अध्यक्ष की भूमिका में हैं। बावजूद इसके संगठन के कार्यकर्ता इन्हें अध्यक्ष ही बताते रहते हैं। इन कार्यकर्ताओं को किसी समझदार ने समझाया भी, लेकिन छोटा कार्यकर्ता है कि मानता ही नहीं।
बीजेपी संगठन में फिलहाल आचार संहिता लगी हुई है। प्रभात झा कार्यकारी अध्यक्ष बन बैठे हैं तो शंकर लालवानी का भी यही हाल है। दरअसल खास बात तो ये है कि पार्टी ने जिस दिन संगठन चुनाव कार्यक्रम घोषित किया था, तभी से पार्टी में ये पद कार्यकारी अध्यक्ष हो गए हैं। इसके बावजूद आम बोलचाल में चाहे वो प्रभात झा हो या शंकर लालवानी, दोनों को ही पार्टी में कार्यकारी नहीं बल्कि नगर और प्रदेश अध्यक्ष ही संबोधित किया जाता है।
पार्टी में आचार संहिता लगी हुई है, लेकिन अभी पार्टी कार्यकर्ताओं को इस बात का कोई खास ज्ञान नहीं है। उन्हें इस बात की भी जानकारी नहीं है कि चुनाव कार्यक्रम घोषित होने के साथ ही पूरी पार्टी चुनाव अधिकारियों के अधीन हो गई है। कार्यकारी अध्यक्ष रहते हुए नेता किसी तरह का कोई बड़ा उलटफेर नहीं कर सकते। ऐसे में पार्टी के Galiyaron में इस बात को लेकर कई बार कार्यकर्ता ही आपस में बहस करते रहते हैं। कुछ समझ जाते हैं और कुछ यही कहते हैं, थोड़े दिनों की बात है, फिर क्यों अध्यक्ष और कार्यकारी अध्यक्ष के फेर में पड़े।
मंडी चुनाव में उतरे लक्ष्मीपुत्र दिनेश मल्हार ने अपनी धन की पोटली खोल दी है। मल्हार आने वाले दो दिनों के बाद यानी रविवार को असली घी का माल अपने कार्यकर्ताओं को खिलाने वाले हैं, जबकि मंडी चुनाव में मैदान पकड़ चुके पांच उम्मीदवारों ने पहले ही खिलाने पिलाने का दौर पूरा कर लिया है।
मंडी चुनाव में खाने खिलाने और पिलाने का दौर शुरू हो चुका है। गांव के गलियारों में अब तक पांच दावतें हो चुकी हैं। सबसे ज्यादा चर्चित दावत राजपूताना अंदाज में वार्ड क्रमांक 10 के सिवनी में हुई। इस दावत का कांग्रेस समर्थित उम्मीदवार कैलाश पटेल के समर्थकों ने किया था। दावत उड़ा चुके कार्यकर्ताओं में जबरदस्त जोश भर चुका है। माहौल गड़बड़ाता देख सोमेश्वर पटेल ने दो वार्डों यानी 9 और 10 की मिलाकर एक दावत दी, लेकिन कार्यकर्ताओं को इसमें कुछ खास मजा नहीं आया। एक दावत रेखा मालवी की भी हुई, लेकिन इस दावत के लिए सजे मंच से राजपूत नेता राम सिंह चौहान ने ऐसा कुछ कह दिया कि उससे सोमेश्वर पटेल निशाने पर आ गए। कहा जा रहा है कि चौहान इस बात से नाराज है कि आखिर पार्टी ने सामान्य वार्ड से पिछड़ा वर्ग के नेता को क्यों मैदान में उतारा। चौहान की तीर सही जगह लग भी गई। खैर छोड़िए, अभी तो केवल खाने खिलाने की और पिलाने की बात होने दें। अब कार्यकर्ताओं को रविवार को होने वाली दिनेश मल्हार की शानदार दावत का इंतजार है। अपने कार्यकर्ताओं को मल्हार लजीज व्यंजन खिलवाने वाले हैं। बताने वालों ने मेन्यू भी गलियारों तक पहुंचा दिया है। मल्हार की टीम को घी पीने की जरूरत है, इसलिए सब कुछ बनेगा असली घी में। तो तैयार हो जाइए अब घी पीने के लिए, क्योंकि रविवार के बाद तगड़ी मेहनत भी करनी है। मंडी चुनाव में पांच दावतें होने के बाद अब मल्हार की दावत की घोषणा के साथ ये बोल भी चल निकले हैं कि लक्ष्मी पुत्र मल्हार की पोटली खुल चुकी है। अब चुनाव तक कार्यकर्ता जैसा कहेंगे वैसा ही होगा।
डीआईजी एसआई मनोहर का कुछ इस तरह जाना पुलिस महकमे को इन दिनों खल रहा है, जबकि कुछ लोग इसे शानदार रवानगी मान रहे हैं। एसआई मनोहर एसएसपी के रूप में इंदौर आए और डीआईजी रहते प्रतिनियुक्ति पर सीबीआई दिल्ली चले गए। एसआई मनोहर का इस तरह जाना विभाग के साथ साथ आम लोगों को कुछ खलसा रहा है।
इंदौर में एसएसपी और डीआईजी रहे ए साई मनोहर का नाम आते ही उनका रुबाबदार व्यक्तित्व सामने आ जाता है। इस पुलिस अफसर में कई खूबियां हैं जो बाकी में नहीं।
अब विभागीय गलियारों में उनके दिल्ली चले जाने से मायूसी है। कुछ पुलिस अधिकारियों को ए साई मनोहर की कार्यशैली भासी गई थी। वो वरिष्ठ पुलिस अफसर कम और अभिभावक की भूमिका में कुछ ज्यादा नजर आते हैं। वो एक टीम लीडर के रूप में इंदौर जैसे शहर में कुछ ज्यादा सक्सेस दिखाई दिए। साई मनोहर ने एमपीसीए चुनाव हो या फिर कोई धार्मिक समागम, सभी में पुलिसिया छाप छोड़ी। यही वो अफसर थे जिसके कारण कई बार अप्रिय स्थिति निर्मित होते होते बची। डीआईजी रहे साई मनोहर की साफगोई ऐसी है कि उनके सामने कोई टिक न सका और न वो स्वयं किसी के सामने डिगे। डीआईजी रहते उन्होंने सबसे पहले मौके पर पहुंचने वाले मैदानी अफसर के रूप में अपनी अमिट छाप छोड़ी, लेकिन कभी भी अपनी इस सक्रियता पर वे इतराए नहीं। साई मनोहर ने एक नहीं चार चार बैंक डकैतियों का पर्दाफाश किया। वो एक टीम लीडर के रूप में पुलिस महकमे में पूरी तरह से स्थापित हो चुके थे। हालांकि ए साई मनोहर की नई पोस्टिंग ने उन्हें और ऊंचाइयां दी है और वो दिल्ली में रहते हुए सीबीआई के आईजी के रूप में काम करते हुए देश भर की जिम्मेदारी संभालेंगे। इससे पहले मध्य प्रदेश कैडर के आईपीएस अफसर सुधीर सक्सेना सीबीआई में एंटी करप्शन सेल के प्रभारी आईजी के रूप में अपनी सेवाएं सात साल तक दे चुके हैं और अब मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के ओएसडी हैं। कुछ ऐसा ही सम्मान कुछ साल बाद एमपी वापस लौटने पर ए साई मनोहर को भी मिलेगा।
शहर में एक बार फिर दहशत का माहौल पैदा करने वाले ठक्कर दंपति हत्याकांड की असल जांच अब पुलिस ने शुरू कर दी है। दरअसल पुलिस अब तक शोक में डूबे परिवार से उस तरह पूछताछ नहीं कर पा रही थी जिस तरह इस तरह के बड़े घटनाक्रम की की जाती है। हालांकि पुलिस ने अभी अपने बूते ढेर सारे लोगों से पूछताछ कर कई कड़ियों को एक दूसरे से जोड़ने की कोशिश की है, लेकिन कड़ियां हैं कि कोई सकारात्मक संदेश नहीं दे पा रही है।
इंदौर पुलिस के लिए हाई प्रोफाइल कहे जाने वाले ठक्कर दंपत्ति हत्याकांड किसी चुनौती से कम नहीं है। हत्याकांड को तीन दिन गुजर चुके हैं और अब पुलिस ने भी असल जांच शुरू कर दी है। पुलिस ने स्कीम नंबर 114 पार्ट टू में हुए इस सनसनीखेज हत्याकांड के बाद चैन की नींद लेना बंद कर दिया है। पुलिस के अफसर विजयनगर थाने पर बैठ इस दोहरे हत्याकांड की गुत्थी सुलझाने में दिन रात भिड़े हुए हैं। पुलिस ने वारदात के बाद से ही घटनास्थल से लेकर इलाके की हर गलियारे को अपनी नजर में कैद कर लिया है। पार्ट टू की जिस गली में ठक्कर परिवार रहता था, उस इलाके में तीन दिन बाद भी सन्नाटा पसरा हुआ है। इस हत्याकांड ने पार्ट टू के रहवासियों को खौफजदा कर दिया है। लोग उस राह भी नहीं जा रहे हैं जिस राह पर ठक्कर परिवार रहता था। इस इलाके में होने वाले आवाजाही ना के बराबर हो रही है। इधर पुलिस ने तीन दिन बाद एक बार फिर असल जांच का काम शुरू कर दिया है। पुलिस ने इससे पहले वारदात की जानकारी लगते ही कई संदिग्धों से पूछताछ शुरू कर दी थी, लेकिन पुलिस किसी मुकाम पर नहीं पहुंच पाई। पुलिस के पास जानकारी के नाम पर सब कुछ है, नहीं है तो केवल आरोपियों के संबंध में कोई ठोस जानकारी। पुलिस ने अब तक हर आने जाने वाले सभी नौकरों से बार बार चर्चा की, लेकिन पुलिस को यह समझ नहीं आ रहा है कि कोई भी आरोपी के बारे में कोई ठोस सुराग देने की स्थिति में नहीं है।
इधर क्राइम ब्रांच के अफसरों ने एक दर्जन से ज़्यादा ऐसे लोगों से पूछताछ कर कुछ कड़ियाँ जोड़ने का काम ज़रूर किया है, लेकिन वो इस स्थिति में नहीं है कि वो अपने आप को किसी मुकाम पर पाएँ। पुलिस ने अब नए सिरे से ठक्कर परिवार से पूछताछ के लिए प्रश्नावली तैयार कर पूछताछ कर ली है। इसी पूछताछ को असल जाँच नाम दिया गया है। अब जो पुलिस के पास जानकारी एकत्रित होगी, इससे पुलिस कोई ना कोई दिशा ज़रूर कर लेगी।
और अंत में बात करते हैं नए नए जीरो टॉलरेंस जोन की। यातायात पुलिस ने जवाहर मार्ग को जीरो टॉलरेंस जोन घोषित कर ओखली में सिर देने की कहावत बयां कर दी है। अब पुलिस को यहाँ कार्रवाई करने में पसीने छूट जाएंगे। अब तक मुख्य मार्गों को पुलिस ने जीरो टॉलरेंस जोन घोषित किया तो कुछ सुखद परिणाम भी आए, लेकिन जवाहर मार्ग से ज्यादा उम्मीद करना पुलिस के लिए टेढ़ी खीर साबित हो सकता है।
पुराने शहर के गलियारों की चर्चा करें तो सबसे लंबी और सबसे चौड़ी गली का नाम है जवाहर मार्ग। अब इसी गलियारे को यातायात पुलिस ने जीरो टॉलरेंस जोन में तब्दील कर दिया है। जवाहर मार्ग यातायात की दृष्टि से सबसे ज्यादा दबाव वाला मार्ग है। खास बात तो यह है कि इस मार्ग पर हर तरह का वाहन चलता है। इस मार्ग को दोनों ओर से व्यापारियों ने ऐसे घेर रखा है कि पहले ही वाहन चालक जवाहर मार्ग आने से कतराते हैं। अब यही मार्ग जीरो टॉलरेंस जोन घोषित हुआ तो वाहन चालक सकते में आ गए। पुलिस ने पहले ही दिन उन वाहन चालकों के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है जिनके वाहन बेतरतीब तरीके से खड़े रहते हैं। हालांकि ये शुरुआती कार्रवाई कही जा रही है। यातायात के जानकार कहते हैं कि जवाहर मार्ग पर जीरो टॉलरेंस जोन घोषित करने से पहले पुलिस को कुछ मूलभूत कार्य कर लेने चाहिए थे। यातायात पुलिस ने अभी तक उन्हीं मार्गों को जीरो टॉलरेंस जोन घोषित किया था जो बड़े और ऐसे मार्ग हैं जिन पर हल्के वाहन चल रहे हैं। यहाँ पुलिस को कार्रवाई करने में कम दिक्कतों का सामना करना पड़ा, लेकिन अब पुलिस को जवाहर मार्ग पर कार्रवाई करने में भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। यातायात पुलिस यहाँ जीरो टॉलरेंस जोन में नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहनों को रोकना शुरू करेगी तो पूरी सड़क ही जाम हो जाएगी। पुलिस ने आनन फानन में जोन तो घोषित कर दिया, लेकिन उसके लिए यहाँ कोई जीरो टॉलरेंस जोन बनाने से पहले उसे जोन का रूप ही नहीं दिया गया। न तो जवाहर मार्ग पर यातायात के कोई संसाधन है, न ही इतना बड़ा पुलिस अमला कि पूरे मार्ग पर पुलिस सख्ती से वाहन चालकों पर कार्रवाई कर पाए। कुल मिलाकर पुलिस ने जवाहर मार्ग रूपी ओखली में सिर दे दिया है। भले ही पुलिस को मूसल से डर न लगे, लेकिन यातायात नियमों के उल्लंघन के मामले में बदनाम हो चुके इस मार्ग पर जाने वाले मानते हैं कि इस मार्ग की हालत अब और खराब हो जाएगी।
डीजी न्यूज के खास कार्यक्रम Galiyaron से में आज इतना ही। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए DIGI NEWS.